हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है the luncheon. इसके ऑथर है Somerset Maugham. ये लंचन क्या है? लंचन का मतलब होता है जब हम किसी गेस्ट के साथ बातें करते हैं तो उस वक्त जो हल्का फुल्का खाना खाया जाता है उसे लंचन कहते हैं। आप इस तरह से भी समझ सकते हो कि ये लंच का ही एक पार्ट होता है। ये एक बहुत ही मजेदार स्टोरी है जिसमें एक लेडी हमारे ऑथर को बहुत ही बुरी तरीके से लूट लेती है। पर लूटती कैसे है? चाकू या गन दिखा के? नहीं, ऑथर को लंच के लिए रेडी करके। और ऑथर बेचारे प्रतिष्ठा में प्राण गंवाने वाला काम कर देते हैं। मेरी बातें आपको गोल गोल लग रही होंगी, चलिए स्टोरी देखते हैं। ऑथर और एक अननोन लेडी किसी थिएटर में एक प्ले देखने गए हुए थे। वो लेडी ऑथर को देखकर दूर से ही अपने हाथों को मूव करके उन्हें हेलो करती है। ऑथर उस लेडी के हेलो के रिप्लाई में जाकर इंटरवल में उस लेडी के पास बैठ जाते हैं। ऑथर को उस लेडी से मिले हुए काफी लंबा वक्त हो चुका था और अगर किसी ने उसका नाम न लिया होता तो ऑथर उसे पहचान भी नहीं पाते। लेडी ऑथर से कहती है, हमारे मिले हुए बहुत लंबा वक्त गुजर चुका है, अब तो हम पहले जैसे यंग भी नहीं रहे। क्या आपको याद है मैंने पहली बार आपको कहाँ देखा था और आप मुझे लंच पर लेकर भी गए थे? ऑथर खुद से सवाल करते हैं, क्या मुझे याद है? और ऑथर फ्लैशबैक में चले जाते हैं 20 साल पहले जब वो उस लेडी से पहली बार मिले थे। तो चलिए देखते हैं पास्ट में ऑथर और उस लेडी के बीच में क्या हुआ था। 20 साल पहले ऑथर पेरिस में रहा करते थे। वहीं वो एक छोटे से अपार्टमेंट में रहते थे और इतना कमा लेते थे कि उनके जीने के लिए काफी था। ऑथर प्रोफेशन से एक राइटर थे और उन्होंने कई सारे किताबें भी लिखी थी। उन्हीं में से एक किताब को पढ़कर उस लेडी ने ऑथर को उनकी प्रशंसा करते हुए एक लेटर लिखा था। बदले में ऑथर ने भी एक थैंक यू लेटर लिखकर उन्हें भेज दिया। ये लेटर मिलते ही लेडी ने फटाफट एक और लेटर लिख डाला, ये बताते हुए कि वो उनसे मिलना चाहती है लेकिन फिलहाल वो थोड़ी बिजी है। इसी थर्सडे को वो लग्जमबर्ग में अपना मॉर्निंग स्पेंड करने वाली है। क्या उसके बाद दोपहर में वे दोनों फॉयर्ट्स रेस्टोरेंट में साथ लंचन कर सकते हैं? फॉयर्ट्स एक ऐसा रेस्टोरेंट था जहां सारे रईस लोग ही आते थे, खासकर वहां के सीनेट के मेंबर्स। सीनेट मतलब वहाँ के पार्लियामेंट के जो भी मेंबर्स थे वे सारे लोग। ऑथर ने खुद कभी भी वहाँ जाने का सोचा नहीं था, लेकिन वो अभी बहुत यंग थे और एक लेडी को मना कैसे किया जाता है ये अभी तक वो सीख नहीं पाए थे। फिर वो अपने एक्सपेंसेस के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। अपने पूरे मंथ के खर्च को निकालने के लिए उनके पास 80 फ्रैंक्स थे। फ्रैंक फ्रांस की करेंसी है, लेकिन अगर हल्के से हल्का लंचन भी किया जाए तब भी 15 फ्रैंक लग ही जाएंगे। अगर दो वीक्स के लिए ऑथर कॉफी पर होने वाले खर्च को बंद कर दे तब उनका महीने का खर्चा सही से निकल जाएगा। उस लेडी के लेटर के रिप्लाई में ऑथर लंच के लिए रेडी हो जाते हैं और उन्हें लिखते हैं कि थर्सडे को दोपहर साढ़े बारह बजे वो फॉयर्ट्स पहुंच जाएंगे। ऑथर ने ऐसा एक्सपेक्ट किया था कि वो लेडी बहुत ही यंग और अट्रैक्टिव होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। वो लगभग 40 साल की थी और बहुत टॉकेटिव यानी बातूनी भी थी। और हमारे ऑथर एक अटेंटिव लिसनर की तरह उनकी सारी बातों को सुन रहे थे। जब ऑथर ने मेन्यू देखा तो डिशेस के प्राइसेस देखकर वो चौंक गए। जितना उन्होंने सोचा था उससे कहीं ज्यादा महंगा। लेकिन उस लेडी ने ऑथर को यह अश्योर किया कि वो लंचन में ज्यादा हैवी फूड नहीं लेती और एक आइटम से ज्यादा वो कभी कुछ खाती ही नहीं। लेडी ऑथर से कहती है, मैं बस फिश खाऊंगी, क्या उनके पास सैल्मन होगा? सैल्मन फिश की एक वैरायटी है जिसका फ्लेश पिंक कलर का होता है। ऑथर ने वेटर से पूछा तो वेटर ने कहा, जी हाँ, हमारे यहाँ बहुत ही डिलीशियस सैल्मन अवेलेबल है। ऑथर ने उस लेडी के लिए सैल्मन ऑर्डर कर दिया। वेटर ने अपनी ड्यूटी करते हुए अपनी तरफ से भी उस लेडी से पूछ लिया कि क्या जब तक उनका डिश रेडी होता है तब तक वो कुछ और लेंगी। लेडी रिप्लाई देती है, नो, मैं तो कभी भी एक चीज से ज्यादा कुछ खाती ही नहीं, फिर भी अगर आपके पास कैवियर हो तो वो चलेगा। कैवियर मछलियों के अंडे से बना एक सॉल्टेड डिश होता है। लेडी की डिमांड सुनकर ऑथर का दिल बैठा जा रहा था। कैवियर बहुत ही महंगी डिश थी और ऑथर इतना अफोर्ड नहीं कर सकते थे, लेकिन करे भी तो क्या, मजबूरी में उन्हें कैवियर ऑर्डर करना ही पड़ा। और अपने लिए ऑथर ने मेन्यू में से सबसे सस्ता डिश मंगवाया, मटन चॉप। ऑथर की चॉइस देखकर लेडी कहती है, मुझे लगता है आप मीट खाने में काफी अनवाइज हो, आप इतना हैवी खाना खाकर काम कैसे कर सकते हैं? मैं तो अपने पेट को कभी भी ओवरलोड नहीं करती। खाने की बात तो हो गई, अब बात आई पीने की। तो लेडी कहती है, मैं लंचन में कभी भी कुछ पीती नहीं। तो ऑथर भी फटाफट कह देते हैं कि मैं भी नहीं पीता। लेकिन उस लेडी के दिमाग में तो कुछ और ही चल रहा था। जैसे ही ऑथर कहते हैं कि मैं भी कुछ नहीं पीता, तब तक लेडी फिर से कह देती है कि मैं व्हाइट वाइन छोड़कर बाकी कुछ नहीं पीती। फ्रेंच व्हाइट वाइन बहुत लाइट होते हैं, ये डाइजेशन में भी हेल्प करते हैं। तो ऑथर ने हॉस्पिटेबल वे में पूछ लिया, तो आप क्या लेना पसंद करेंगे मैडम? लेडी कहती है, मेरे डॉक्टर ने तो मुझे कुछ भी ड्रिंक करने से मना किया है, शैम्पेन छोड़कर। फिर ऑथर कैजुअली कहते हैं, मेरे डॉक्टर ने तो मुझे शैम्पेन पीने से भी मना कर दिया है। तो लेडी कहती है, तो फिर आप क्या पीने वाले हो? सिंपल सा आंसर आता है, वाटर। वो लेडी कैवियर और सैल्मन खाना शुरू कर देती है और साथ में आर्ट, लिटरेचर और म्यूजिक के बारे में ऑथर को बताने लगती है। लेकिन ऑथर को इन सब में कोई दिलचस्पी थी ही नहीं, उन्हें तो बस बिल की चिंता हो रही थी। लेडी ऑथर को देखकर बोलती है, आप लंचन में इतना हैवी लेते हो, ये सही नहीं है, आपको मेरी तरह डाइट फॉलो करनी चाहिए। इसके बाद वेटर बिल लेकर आ जाता है। लेडी वेटर को रुकने का इशारा करती है और वो ऑथर से कहती है, वैसे तो मैं एक चीज़ से ज़्यादा कभी खाती नहीं, लेकिन अगर मैं एस्पेरेगस खाए बिना पेरिस से चली गई तो मुझे बहुत बुरा फील होगा। एस्पेरेगस प्लांट का शूट है जिसे वेजिटेबल के रूप में खाया जाता है। अब तो ऑथर का दिल पूरी तरह बैठ चुका था। उन्हें पता था कि ये डिश कितनी महंगी आती है, लेकिन फिर से ऑथर को लेडी के लिए वो ऑर्डर करना ही पड़ा। लेडी ये देखकर ऑथर से पूछती है, क्या आप अपने लिए ऑर्डर नहीं करेंगे? तो ऑथर कहते हैं, नहीं, मैं एस्पेरेगस कभी नहीं खाता। लेडी एस्पेरेगस के आने का वेट कर रही थी और ऑथर बिल की चिंता में डूबे हुए थे।
पहले जब ऑथर ने उस लेडी से मिलने का सोचा था तब वो ये सोच रहे थे कि उनके पास मंथली एक्सपेंसेस के लिए कितना बचेगा, लेकिन अब उस लेडी का खाना देखकर ऑथर ये सोच रहे हैं कि जितनी मनी उनके पास है कहीं वो बिल पे करने के लिए कम ना पड़ जाए। अगर उनका बिल उनके बजट से बाहर आया तो वो अपने पॉकेट में हाथ डालते हुए ऐसा बिहेव करेंगे जैसे किसी ने उनका पॉकेट मार लिया हो, यानी उनके पैसे रास्ते में ही चोरी हो गए। वैसे कंडीशन में उनकी गेस्ट को बिल पे करना पड़ेगा। अगर उसके पास भी पैसे नहीं हुए तो, तो उस केस के लिए भी ऑथर ने ये सोच के रखा था कि वो अपना वॉच वहाँ पे गारंटी के तौर पर रख देंगे, बाद में आकर पैसे दे देंगे और वॉच ले जाएंगे। अब तक एस्पेरेगस आ चुका था, उसके स्मेल से ही ऑथर का मन ललच रहा था, लेकिन वो अपने गेस्ट को खाते हुए देखने के अलावा और कोई काम नहीं कर सकते थे। फाइनली उनकी गेस्ट ने एस्पेरेगस फिनिश किया। उसके बाद ऑथर ने फॉर्मेलिटी के लिए पूछा, क्या आप कॉफ़ी लेंगी? लेडी ने फटाक से कहा, श्योर, आइसक्रीम और कॉफ़ी दोनों। अब जब ऑथर को लुटना ही था तो उन्होंने भी सोचा पूरी तरह लुट ही जाते हैं। उन्होंने चिंता करनी ही छोड़ दी और उन्होंने अपने लिए कॉफ़ी और अपने गेस्ट के लिए आइसक्रीम और कॉफ़ी दोनों ऑर्डर कर दिया। आइसक्रीम खाते खाते वो लेडी कहती है, आपको पता है मैं एक चीज़ में थॉरोली बिलीव करती हूँ कि इंसान को जितनी भूख हो उससे कम ही खाना चाहिए। ये सुन करके तो ऑथर को एक झटका सा लगा। फिर भी वो खुद को संभालते हुए कहते हैं कि आप अब भी भूखी हैं, आपको और खाना है? तो लेडी कहती है, अरे नहीं नहीं, मैं तो आपके लिए कह रही थी, मैं तो मॉर्निंग में एक कप कॉफ़ी, उसके बाद डिनर लेती हूँ और लंचन में एक चीज़ से ज़्यादा कभी कुछ खाती ही नहीं। ऑथर बड़ा फीका सा रिएक्शन देते हैं, ओह आई सी। तभी एक बहुत ही टेरिबल अजीब सी घटना घटती है। जब वे दोनों कॉफ़ी का वेट कर रहे थे, वहाँ का हेड वेटर पिच से भरा हुआ एक बास्केट लेकर उनकी तरफ ही आ रहा होता है। पिच देखने में बहुत ही फ्रेश और डिलीशियस लग रहे थे, लेकिन वो सीजन पिच का नहीं था। भगवान जाने एक पिच की कीमत कितनी होगी। तभी ऑथर की गेस्ट अचानक से एक पिच को उठा लेती है। फिर ऑथर से कहती है, मुझे पता है आपका पेट पूरा भरा हुआ है, आपने मटन चॉप जो खाया था, लेकिन मैंने तो बस लाइट लंचन ही किया है, अब तो मैं एक पिच एंजॉय करूंगी। अब फाइनली जब बिल आया, ऑथर के पास बिल पेड करने के बाद बस तीन फ्रैंक बचे थे, जो वेटर को ऑथर ने टिप के रूप में दे दिया। अब वे दोनों रेस्टोरेंट से बाहर आ चुके थे। ऑथर के सामने पूरा महीना पड़ा हुआ था और उनके पॉकेट में अब एक कॉइन तक नहीं बचा था। एंड में वो लेडी ऑथर से हाथ मिलाते हुए कहती है, आपको मेरा एग्जाम्पल फॉलो करना चाहिए और लंचन में एक चीज से ज्यादा कभी नहीं खाना चाहिए। ऑथर एक सैड और कनिंग स्माइल लेते हुए कहते हैं, मैं तो इससे भी बेटर करूंगा, आज रात डिनर में कुछ खाऊंगा ही नहीं। लेडी कैब में बैठते हुए कहती है, आप मजाक अच्छा कर लेते हैं। सो, ये जो लंबी चौड़ी स्टोरी सुनी अभी आपने, ये ऑथर और लेडी के बीच पास्ट में हुआ था। ऑथर ने लेडी को जब थिएटर में देखा तो उन्हें पास्ट की घटना याद आ गई। फाइनली ऑथर प्रेजेंट में लेडी को देखकर सोचते हैं, इसने जो मेरे साथ पास्ट में किया था उसका बदला पूरा हुआ। लेकिन क्या आप सब मुझे बता सकते हो कि ऑथर ने जब अभी तक कुछ किया ही नहीं तो उनका बदला कैसे पूरा हुआ?
मैं बताऊं, आज उस लेडी का वेट 21 स्टोन यानी लगभग 133 केजी है, एक क्विंटल से भी ज़्यादा। तो इस तरह से ऑथर का बदला खुद ही पूरा हो गया। थी ना ये स्टोरी बहुत मज़ेदार? मैं तो कभी एक चीज़ से ज़्यादा कुछ खाती ही नहीं। ये कह कह करके उस लेडी ने कई सारी चीज़ें खा ली और ऑथर का बिल इतना बड़ा बनवा दिया। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.